So hello everyone, Parag Pal ने एक क्वेश्चन पूछा है कि लेवल टू एक्स अति हाइड्रोस्टैटिक में लेवल टू का क्वेश्चन नंबर 54 प्लीज़ आप बना दीजिएगा। तो उन्होंने कमेंट किया था जब मैं लेवल थ्री का क्वेश्चन बनाया था, तो इसीलिए मैं 54 क्वेश्चन नंबर को यहाँ पर सॉल्व कर रहा हूँ। और मुझे उम्मीद है कि आपने पूरी तरह से इसको ट्राई कर लिया होगा। ये एट एडिशन में क्वेश्चन नंबर 54 है, pearsoniitfoundation का हाइड्रोस्टैटिक चैप्टर। जब पूरी तरह से आपने ट्राई कर लिया तभी आप सोल्यूशन को देखना, नहीं तो कोई फायदा नहीं होगा। प्लीज़ ये मेरी रिक्वेस्ट है, पूरी तरह से ट्राई करना, दो तीन चार पेज में आधा घंटा एक घंटा भी लगे तो कोई दिक्कत नहीं है। सो चलो क्वेश्चन को पढ़ते हैं। ऐसे मैं पोलिनोमियल शुरू करने वाला था, लेकिन ये रिक्वेस्ट आया था तो मैं सोचा कि इसको अथी करता हूँ। और गाइस जिन्होंने भी कमेंट करके फीडबैक दिया, अप्रिशिएट किया, तो बहुत अच्छा लगता है। जैसे काव्या, पूनम कुमारी, कौशल यादव, ओम नारायण, मुकेश कुमार, संकेत ठाकरे, अमन उल इस्लाम, ओम सबने बहुत, अ, मुकेश को, अ, और भी कई लोगों ने कमेंट किया। So thank you so much guys feedback देने के लिए। और अच्छा लगता है जब आपको मदद मिली इस वीडियो से, इन सारे वीडियो से, तो बहुत अच्छा लगता है कि हाँ यार थोड़ा मेहनत अगर कर रहे हैं तो लोगों को अच्छा लग रहा है या फिर उन्हें मदद मिली है। So thank you so much guys. और आगे भी देखते जाओ, बहुत सारे चीज़ें आएंगी, पोलिनोमियल्स इसके बाद होने वाला है। सो class_8 का। तो चलो शुरू करते हैं। कांस्टेंट इमर्सन हाइड्रोमीटर। हाइड्रोमीटर क्या होता है? रिलेटिव डेंसिटी ऑफ लिक्विड को मेजर करने के लिए जिस डिवाइस का यूज करते हैं उसको क्या कहते हैं? हाइड्रोमीटर। आई एम श्योर आपको ये पता होगा। तो कांस्टेंट इमर्सन, कांस्टेंट इमर्सन ये चीज समझ रहे हो? कांस्टेंट इमर्सन यानी कि कांस्टेंट इमर्सन कहने का मतलब ये है कि हाइट को क्या करेंगे हम लोग, हाइट को कांस्टेंट करेंगे, हाइट को कांस्टेंट करेंगे। दो तरह के हाइड्रोमीटर जनरली यूज करते हैं, एक तो हाइट को कांस्टेंट रखते हैं और दूसरा क्या करते हैं, वेट को कांस्टेंट रखते हैं। तो ये कौन सा वाला है, ये हाइड्रोमीटर जो इसमें यूज किया जा रहा है वो है हाइट को कांस्टेंट रखते हैं, ये याद रखना। सो अ कांस्टेंट क्वेश्चन को बार बार पढ़ने की कोशिश करना, तीन बार चार बार। A constant immersion hydrometer floats vertically in water when the weight of its float is 30 gram. Full stop. When it is made to float in a liquid miscible in water. Miscible कहने का मतलब पूरी तरह से पानी में घुल जाए। ये ऑयल की तरह नहीं है, जैसे पा, पानी में ऑयल डालोगे तो वो पूरी तरह घुलता नहीं है, बल्कि ऑयल वाटर के ऊपर पर फ्लोट करने लगता है, तो वो इमिसिबल हो गया। लेकिन बहुत सारे लिक्विड्स जैसे कि ऑरेंज जूस पानी में पूरी तरह मिसिबल है, मिल्क मिसिबल है वाटर में, तो मिसिबल इन वाटर क्या लिखना जरूरी था क्वेश्चन में? हाँ बिल्कुल जरूरी था। अगर ये नहीं लिखा रहता तो बहुत दिक्कत हो जाती। आ, फिर क्वेश्चन को आप दूसरे तरीके से मोड़ ले लेती है क्वेश्चन, और भी डाटा देने पड़ते हैं, और मैं बताऊंगा आगे क्यों मिसिबल इन वाटर लिखना पड़ा क्वेश्चन में। Comma, the weight of its float is increased by 10 gram. Full stop. Find the weight of the hydrometer when it is floated in a mixture containing equal masses of water and of water and liquid.
ओके, सो क्वेश्चन ठीक ठाक है, बट चलो, तो लॉ ऑफ फ्लोटेशन क्या कहता है हम इसको देख लेते हैं। लॉ ऑफ फ्लोटेशन सोल्यूशन में देखते हैं। सोल्यूशन लॉ ऑफ फ्लोटेशन से हम लोग क्या जानते हैं, law of flotation, flotation, okay, I hope <laughs> सही है। तो लॉ ऑफ फ्लोटेशन क्या कहता है कि जो एमजी होता है वो किसके बराबर होता है, बायंसी के। तभी तो कोई चीज क्या करती है, वो फ्लोट करती है, यही होती है ना, एमजी किसके, बायंसी करता है। तो जब वाटर में इसको डाला गया, वाटर में इस सब्सटेंस को, इस हाइड्रोमीटर को किसमें डाला गया, वाटर में, तो इसका वेट कितना था, थर्टी ग्राम। तो आप क्या करोगे, थर्टी, थर्टी ग्राम है तो आप इसको केजी में बदल के फिर इसको जी से मल्टीप्लाई करोगे तो पूरा वेट में बदल जाएगा, लेकिन कोई उतना कोई फायदा नहीं होने वाला, क्योंकि इसको चलो थर्टी ग्राम रहने दो, thirty gram is equal to क्या करेंगे, माना कि उस हाइड्रोमीटर का क्या है, ये जो टेस्ट, जो हम लोग टेस्ट ट्यूब लेते हैं उसका क्रॉस सेक्शन एरिया क्या है, ए है। इस हाइड्रोमीटर और पानी में कितना चला है, कितना इसका पार्ट होती है, एच पार्ट है, तो इसका वॉल्यूम कितना हो गया टेस्ट ट्यूब का जो वाटर के अंदर है, ए इंटू एच, और वाटर का डेंसिटी कितना है, ये मान लो यहाँ तक है, और वाटर का डेंसिटी कितना है, one gram per centimetre cube into g, यही होगा ना। अब यहाँ पर तुम ये कह सकते हो कि सर इसको आप क्या करो, केजी में बदल लो और इसको जी से मल्टीप्लाई करो, तभी ना वेट आएगा, लेकिन कोई फायदा नहीं है उतना, क्योंकि मैं बताता हूँ आगे क्यों। तो ये वाटर में जब इस हाइड्रोमीटर को थी किए और जब उस लिक्विड में करेंगे जो मिसिबल है, तो लिक्विड में जब उस हाइड्रोमीटर को हम लोग डुबाएँगे तो कितना वेट आ रहा है, दस ग्राम ज्यादा आ रहा है, इसका मतलब तीस प्लस दस चालीस हो जाएगा ना, तो चालीस अपॉन वन थाउजेंड इंटू जी, ये वेट हो जाएगा, ये यही वेट होगा ना हाइड्रो, इसका किसका, हाइड्रोमीटर का। जब हम लोग उस लिक्विड में उसे थी करेंगे तो ये क्या हो जाएगा फिर ए इंटू एच, क्योंकि हाइट तो कांस्टेंट रखना है ना, यही तो कंसेप्ट है, यहाँ भी एच ये भी एच, जितना लिक्विड डूबा हुआ है हम लोग केवल वेट में वेरिएशन करें, इसके अंदर जो वेट है इस टेस्ट ट्यूब के अंदर, इसमें केवल वेट का वेरिएशन करें इस तरह से कि वो जितना हाइट वाटर में डूबा हुआ है उतना ही हाइट किसमें डूबा हुआ होना चाहिए, लिक्विड में, जो कि मिसिबल है वाटर में। तो ए इंटू एच इंटू, हमको इसका डेंसिटी नहीं पता है, यही तो बात है, लिक्विड का डेंसिटी नहीं पता है, इंटू जी। ये समझ में आ रहा है कि ये क्या है, बायंसी लिखा हुआ है। बायंसी जानते हो क्या होता है, volume of substance submerged in liquid into density of liquid into acceleration due to gravity, और ये क्या है, वेट है। तो एम जी बराबर बी दिख रहा है, बस इसी कंसेप्ट का यूज करते हैं, लॉ ऑफ फ्लोटेशन का यूज करते हैं। तो ये मान लो इक्वेशन वन है और ये क्या है, इक्वेशन टू है। तो इक्वेशन वन को किससे डिवाइड कर दो, इक्वेशन टू से अपन लोग, तो क्या हो जाएगा, ये, अ, क्या हो जाएगा, कैंसिल होगा, यहाँ पर केवल आएगा थ्री अपॉन फोर आ जाएगा इधर, क्योंकि जी से जी तो कैंसिल हो जाएगा, ये थर्टी अप, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, थर्टी अपॉन फोर्टी आएगा, तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, और upon one thousand upon one thousand ये भी कैंसिल, तो क्या बचेगा, three upon four is equal to A, A into H, Into one into G upon A into H into D into G. So A A A A H H cancel हो जाएगा, जी से जी कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचेगा, वन अपॉन डी बचेगा। तो डी इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, four by three gram पर सेंटीमीटर क्यूब। यानी डेंसिटी ऑफ लिक्विड, उस लिक्विड का डेंसिटी कितना है जिस, जो वाटर मिसिबल है वो four four by three gram पर सेंटीमीटर क्यूब है। ओके, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। सो, अब लेकिन क्या कह रहा है कि कह रहा है कि हाइड-, हाइड्रोमीटर को किसमें अब डुबा रहा है, एक ऐसे, अ, अथी में, अभी भी वही है और हाइट अभी भी एच ही रहना चाहिए, है ना, लेकिन अभी इसको ऐसे वाट ऐसे अथी में डुबा रहा है जो कि मिक्सचर है किसका, इसमें कि-, किसका मिक्सचर है, ये किसका मिक्सचर है, लिक्विड प्लस वाटर का मिक्सचर है, लिक्विड प्लस वाटर का मिक्सचर है। ओके, बहुत अच्छा। अब, अब दिक्कत यह है, और दोनों का सेम मास लिए हैं, अगर लिक्विड का मास एम ले लो तो वाटर का भी मास क्या होगा, एम हो जाएगा, एम ग्राम। ये क्वेश्चन में दिया हुआ है कि सेम मास हम लोग लेंगे वाटर और लिक्विड का। ओके, सो लेकिन दिक्कत यह है कि फिर हम क्या लिखेंगे डेंसिटी में, मिक्सचर का डेंसिटी क्या होगा, इस जो मिक्सचर है अब सीन से, अ, ये क्या है, लिक्विड वाटर में मिसिबल है, और लिखा भी होना चाहिए मिसिबल, क्यों, क्योंकि अगर मिसिबल नहीं लिखा होता तो फिर ये क्या हो जाता, ये कुछ ऐसे हो जाता, जैसे फॉर एग्जांपल ये लिक्विड अगर ऑयल हो जाता, क्योंकि ऑयल मिसिबल नहीं तो क्या होता कि ऑयल तो ऊपर रह जाता, केवल केवल ऊपर ऑयल रहता और इस तरह से, और नीचे वाटर रहता। ओके, क्योंकि वाटर का डेंसिटी आया तो ये टेस्ट ट्यूब कुछ, ये हाइड्रोमीटर का टेस्ट ट्यूब कुछ ऐसा होता तब बहुत दिक्कत हो जाता। क्यों, क्योंकि ये जो ऑयल है ये कुछ अलग बायंसी लगाता, ये, ये ऑयल है कुछ अलग बायंसी लगाता, ये वाटर कुछ अलग बायंसी लगता। क्यों, क्योंकि volume of substance submerged in oil कुछ अलग है, volume of substance submerged in water कुछ अलग है, तो बायंसी निकालना थोड़ा कठिन हो जाता। हालांकि ऐसे क्वेश्चन क्लास नाइन के pearsoniitfoundation में बनाने हैं, लेकिन ये कब होता जब इमिसिबल लिक्विड्स होते हैं, immiscible liquid, immiscible liquids, I hope ये स्पेलिंग सही है इमिसिबल का, इमिसिबल लिक्विड्स होते हैं। लेकिन ये जो लिक्विड दिया हुआ है ये वाटर में मिसिबल है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तुम, अ, पूरा का पूरा तुम क्या कर सकते हो, ये एक लिक्विड बन गया, ये एक ऐसा सब्सटेंस ये थी है, अम, कि जिसमें लिक्विड प्लस वाटर है। अब इसका डेंसिटी ऑफ मिक्सचर हमें निकालना होगा, एक मिक्सचर है ना, तो डेंसिटी ऑफ मिक्सचर क्या हो जाएगा, mass of mixture upon volume of mixture. ये तब नहीं लगा सकते थे जब अ-, अगर कोई लिक्विड इमिसिबल नहीं हो तब ये नहीं लग सक-, लग सकता है, लेकिन मिसिबल है तो ये लग सकता है, ये ध्यान देना। अब मास ऑफ मिक्सचर कितना होगा, mass of liquid plus mass of water upon volume of mixture क्या होगा, volume of liquid plus volume of water होगा। यही ना, दो ही चीजों से ना मिक्सचर बना है, जिसमें हम अब हाइड्रोमीटर को क्या करने जा रहे हैं, डुबाने जा रहे हैं। तो अब मास ऑफ लिक्विड कितना है, एम है, स्मॉल एम मैंने माना है, तो मास ऑफ वाटर भी कितना हो जाएगा, स्मॉल एम। क्यों? क्योंकि दोनों का इक्वल मास लिए हैं। अपॉन वॉल्यूम ऑफ लिक्विड क्या हो जाएगा, तो वॉल्यूम इज इक्वल टू क्या होता है, mass of mass upon density होता है ना, volume is equal to mass upon density. तो वॉल्यूम ऑफ लिक्विड क्या हो जाएगा, mass of liquid upon density of liquid, और मास ऑफ लिक्विड कितना है, M upon density of liquid DL हो जाएगा, मान लेते हैं। ऐसे भी पता है हम लोग को कितना है, अभी ना डीएल निकाला हूँ, चलो। और वॉल्यूम ऑफ वाटर कितना हो जाएगा, mass of water upon density of water, तो मास ऑफ वाटर भी एम हो जाएगा क्योंकि इक्वल मास ऑफ लिक्विड और इक्वल मास ऑफ वाटर लिया है, अपॉन डेंसिटी ऑफ वाटर। तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ये टू एम आ जाएगा, एम प्लस एम अपॉन, अब इसका एलसीएम ले लो नीचे से, तो D L D W LCM आ जाएगा इसका, D L into D L into D W LCM आ जाएगा, और क्या हो जाएगा यहाँ पर एम इंटू क्या आ जाएगा, D W plus M into D L आ जाएगा। तो यहाँ से इसको ऊपर भेज दो क्योंकि, तो क्या आ जाएगा two M into D L into D W upon M common ले लेते हैं, तो क्या बचेगा नीचे D M plus D L बचेगा। यही चीज एम से एम कैंसिल हो गया क्योंकि हमने माना था वो ऐसे भी कैंसिल होना था। अब देखो टू इंटू ये डेंसिटी ऑफ लिक्विड अभी तुरंत पहले निकाले ना, four by three gram per centimetre cube, कैसे निकाले, तो हमने कांस्टेंट इमर्सन हाइड्रोमीटर के कंसेप्ट को यूज किया। कैसे यूज किया, M C equal to buoyancy कर दिया, हमने हाइट को हमेशा वही रखना है। तो डेंसिटी ऑफ कितना आया था, फोर बाई थ्री आया था, तो फोर बाई थ्री कर दो into density of water one gram per centimetre cube into और D D density of water plus density of liquid, यानी one plus four by three यानी कितना सेवन बाई थ्री, तो सेवन बाई थ्री तो ऊपर थ्री चला जाएगा, बोलो चला जाएगा ना ऊपर, सेवन बाई थ्री था नीचे, ये D M D W plus D L कितना सेवन बाई थ्री, तो सेवन थ्री ऊपर चला गया तो थ्री से थ्री कैंसिल, कितना हो गया eight upon seven gram per centimetre cube. तो इसका मतलब डेंसिटी ऑफ मिक्सचर कितना है गाइस, ये बहुत इंपॉर्टेंट था निकालना, डेंसिटी ऑफ मिक्सचर कितना हो जाएगा eight upon seven gram per centimetre cube. अब हो जाएगा। अब देखो वाटर में वेट कितना था इसका, हाइड्रोमीटर का तीस ग्राम, यानी तीस बटा एक हजार, मानो इसको केजी में बदल दिए, into acceleration due to gravity G हो गया, इसी क्या था A into H into one into G था। लेकिन अगर हम उस मिक्सचर में देखें, मिक्सचर में, मिक्सचर में क्या हो जाएगा इसका वेट, हमको नहीं पता कितना मिक्सचर में वेट है, वही तो निकालना है। तो वेट इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा इसका, अम, मैं अब ये क्या यहाँ पर भी वेट को मैं चाहता हूँ कि इसको ग्राम में थी करूँ तो वन थाउजेंड कर दूँ इंटू जी कर दूँ, Into A into H अभी भी सेम रहेगा क्योंकि कांस्टेंट इमर्शन हाइड्रोमीटर है। और यहाँ पर क्या लिखा है? डेंसिटी ऑफ मिक्सचर, यानी एट अपॉन सेवन, क्योंकि अब मिक्सचर में ना हाइड्रोमीटर को तुम इमर्स कर रहे हो, इंटू जी। इक्वेशन मान लो ये थ्री है और इक्वेशन क्या है, फोर है। हालांकि इक्वेशन तो वन ही था ना शुरू में, तो यही था, तो वन अपॉन थ्री, इसको थ्री कर लो इक्वेशन को, तो वन को किससे डिवाइड कर दोगे, वन अपॉन थ्री कर दोगे, तो क्या आ जाएगा, one thousand one thousand G cancel, तो क्या बचा तीस अपॉन डब्ल्यू, यही बचा ना, is equal to A H, H cancel, G से जी कैंसिल, तो क्या बचा one upon eight upon seven, तो एट अपॉन सेवन, तो सेवन ऊपर चला जाएगा तो सेवन अपॉन एट बचेगा, ये समझ में आ रहा है, क्योंकि यहाँ क्या बचेगा one upon eight upon seven, तो सेवन तो ऊपर चला जाएगा ना, यही चीज, ये चीज समझ में आ रहा है। तो हमारा डब्ल्यू क्या आ जाएगा दो सौ चालीस अपॉन सात ग्राम आ जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने डब्ल्यू को पहले ही अथी कर दिया है, ये जी क्या है, ये ग्राम नहीं है, एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, तो मैंने यहाँ डब्ल्यू को क्या लिया है, ये मास लिया है, ग्राम में लिया है, तभी तो मैंने यहाँ केजी में चेंज किया अपने आप है। ओके, सो यहाँ जो आंसर है वो किसमें आएगा, ग्राम आएगा। ये अब ये जी क्या है, ये एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी नहीं होकर ग्राम है, तो डब्ल्यू इज इक्वल टू, तो डब्ल्यू इज इक्वल टू कितना, दो सौ चालीस बाई सात ग्राम। तो उसको तुम अब सॉल्व करोगे तो डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, thirty four point two eight gram. मैंने कर लिया इसको, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। यानी कि उस हाइड्रोमीटर को अगर तुम उस मिक्सचर में, मिक्सचर में कौन सा मिक्सचर है, लिक्विड प्लस उस लिक्विड, एक लिक्विड का डेंसिटी कितना है, four by three gram per centimetre cube है, प्लस वाटर जिसका डेंसिटी कितना है, वन ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, इन दोनों को मिला दोगे और एक मिक्सचर बनेगा, उसमें अगर हाइड्रोमीटर को तुम डालोगे, ओके, ऐसा कुछ तो वो हाइड्रोमीटर को डालोगे तो उसमें कितना तुम्हें वेट रखना पड़ेगा, thirty four point two eight gram रखना पड़ेगा, तब जाके वो सेम हाइट अटेन करेगा जो हाइट उसने लिक्विड में अटेन किया था और वाटर में अटेन किया था। तो ये हमारा आंसर हो गया। ओके, ये हमारा क्या हो गया, आंसर को साफ साफ लिखा करो कि अच्छा ये आंसर है। यही पूछ रहा था ना क्वेश्चन में, क्या पूछ रहा था कि find the weight of the hydrometer when it is floated in a mixture containing equal masses of water and the liquid. So I hope guys, लेकिन अगर आपने ट्राई किया होगा तभी फायदा होगा। अब अगर आपने 54 नंबर बना लिया तो 56 नंबर बनाना, 56 क्वेश्चन नंबर बहुत अच्छा खासा है, उसमें 56 क्वेश्चन नंबर में काइनेमेट यूनिट भी, यूनिट एंड मेजरमेंट का कंसेप्ट यूज होगा, काइनेमेटिक्स का यूज होगा, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन का यूज होगा, यानी कि डायनेमिक्स का यूज होगा, फिर हाइड्रोस्टैटिक भी यूज होगा। तो तीन चार चैप्टर का कंसेप्ट यूज होगा 56 क्वेश्चन नंबर में। ये पिछला वाला क्वेश्चन नंबर तो 54 था, लेकिन 56 जरूर बनाना। सो, अगर बना लिया तो बहुत अच्छा है, लेकिन, अ, खुद से ट्राई हार्ड करो, नहीं तो कोई फायदा नहीं होगा। बहुत ज्यादा ट्राई हार्ड करना पड़ेगा क्वेश्चन से, नहीं तो तुम इसका अगर तुम ट्राई नहीं करो इसका मतलब तुम क्वेश्चन के सामने घुटने टेक दे रहे हो। ट्राई करो ना, अगर हारना ही है तो ट्राई करके हारो ना।
सो गाइस I hope आपको ये समझ में आया होगा। और बाकी जाके वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल को चेकआउट करो, बहुत सारी चीज़ें बता दी गई हैं मैथ्स में, Physics में, केमिस्ट्री में, class_8 का pearsoniitfoundation। और दोस्तों के साथ शेयर भी करो, चैनल अच्छा लगा तो सब्सक्राइब भी करो। So thank you so much guys for watching this, have a great day ahead.